नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। तो आज हम बात करेंगे हिंदी व्याकरण प्रैक्टिस सेट। ये आपका नंबर फर्स्ट होगा, जिसमें जो है आपके ट्वेंटी फाइव प्रश्न होंगे, इनको हमें देखना है। तो चलिए देखते हैं। पहला प्रश्न आपके सामने है, क्या है कि किस विराम चिन्ह का जो है द्योतक है, ये आपको बताना है। ये जो कोष्टक दिख रहा है, तो ऐसे भी कोष्टक दिख रहा है तो कोष्टक से ये तो तीनों ऑप्शन ऐसे ही कट गए, सीधा ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, ए हो जाएगा। बहुत ही आसान था। अगला देखते हैं। तो अगला है कि राम आम खाता है में वाच्य कौन सा रूप है। तो वाच्य कौन सा रूप है ये बताना है। तो वाच्य आपको पता है ना, तीन प्रकार के होते हैं, एक कर्तृवाच्य होता है, भाववाच्य होता है, कर्मवाच्य है। यही तीन वाच्य होते हैं, ये तो नहीं होता है आपका। तो इन तीनों में बताना है कौन सा है। तो देखिए, जब भी अगर एक क्रिया आती है तो वहाँ पे जो होता है आपका कौन सा होता है, कर्तृवाच्य होता है। यानी कि राम के द्वारा खाना क्या कार्य किया जा रहा है, खाया जा रहा है। तो यहाँ पे जो होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी कर्तृवाच्य आपका राइट आंसर होगा। बात करते हैं तीसरे प्रश्न की, और तीसरा प्रश्न है कि वह खा रहा था, मैं खा रहा था कौन सा काल है। अब देखिए, वह खा रहा था, सिंपल सी बात है। आप तो किस में गए, भूत में गए, लेकिन भूत में गए तो भूत में कौन सा होगा, सामान्य भूतकाल होगा। तो यहाँ पे जो होगा आपका ऑप्शन नंबर डी होगा, यानी कि सामान्य भूतकाल। ठीक, अगले क्वेश्चन की बात करें, और यहाँ पे देखिए कि एफिडेविट का हिंदी अनुवाद होगा। अब देखिए UPSSSC में जो है आपके क्वेश्चन ऐसे पूछे जाते हैं कि एफिडेविट का हिंदी अनुवाद क्या होगा, क्या शपथ होगा, ए, क्या शपथ पत्र होगा, प्रस्ताव होगा, विवरण होगा या समायोजन होगा। तो देखिए एफिडेविट का मतलब जो होता है, एफिडेविट का जो मतलब होता है वो होता है आपका शपथ पत्र। कौन सा होता है, शपथ पत्र। अब बात करते हैं सर प्रस्ताव, प्रस्ताव का क्या होता है, तो आप सभी को पता है जो प्रस्ताव होता है इसको हम लोग प्रपोजल बोलते हैं। क्या बोलते हैं, प्रपोजल। विवरण जो होता है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, तो डिस्क्रिप्शन बोलते हैं। और समायोजन जो होता है इसको हम लोग एडजस्टमेंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, ये एडजस्टमेंट है, ये आपका प्रपोजल है और ये आपका जो है डिस्क्रिप्शन है। तो ध्यान रखेंगे एफिडेविट का मतलब होता है शपथ पत्र, ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर होगा। बाकी तीन ऑप्शन को भी आपने अच्छे तरीके से देख लिया। ठीक, अगला देखिए, अगला है कि राम ने कहा कि मैं घर जाऊंगा, मैं घर जाऊंगा कौन सा वाक्य है। अब देखिए जाऊंगा, जाऊंगा तो क्रिया है, लेकिन यहाँ पे घर आ गया, यानी क्रिया के साथ क्या आ गया, इसका जो है उपवाक्य आ गया। क्या आ गया, उपवाक्य। तो ये कहलाएगा क्रिया का उपवाक्य। क्रिया विशेषण कभी नहीं है, संज्ञा उपवाक्य है ये नहीं है, क्योंकि इसमें क्रिया भी आपका विशेषण तो है नहीं है। तो सीधा ऑप्शन नंबर कौन सा होगा आपका, डी, यानी कि option number D is the right answer. चलिए अगला देखते हैं। अगला है क्या कि इलाहाबाद में बोली जाने वाली बोली है। तो ये सभी को पता होगा कि जो इलाहाबाद में बोली बोली जाती है उस बोली को हम लोग क्या बोलते हैं, अवधी बोलते हैं। कौन से बोलते हैं, अवधी। तो ध्यान रखेंगे। अगला देखते हैं। अगला है कि आय के उच्चारण स्थान का नाम है।
तो देखिए ए और आई ये दो होते हैं, तो ये पता होना चाहिए कि ये जो होते हैं किससे मिलकर बना होता है। ए जो होता है अ आप प्लस जो है ई से मिलकर बना होता है, तो अ को कंठ से बोलते हैं और ई को तालु से, तो कंठ और क्या हो गया, तालु हो गया, तो कंठ तालव्य बन गया। इसका मतलब है ऑप्शन नंबर कौन सा होगा आपका, डी होगा। अगर आपको ये पता है, हमने प्रैक्टिस भी इसकी कराई है टॉपिक वाइज, आप जाकर देख सकते हैं वहाँ पे, ठीक है। तो भाई उसका बहुत ही बड़ा फ़ायदा होने वाला है, जो प्रैक्टिस हमने कराया है वो सभी क्वेश्चन आपको इसमें PRACTICE SET में मिलेंगे, ठीक। टॉपिक वाइज पूरा कंप्लीट कराया है, देखना जाकर। अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे कि उड्डयन का संधि विच्छेद होगा। संधि तो इतना अच्छे तरीके से कराया है कि पूछना ही नहीं है। तो उड्डयन जो संधि है इसमें संधि विच्छेद होगा तो क्या होगा, तो देखिए उड्डयन जो होता है उत धन उत धन दयन होगा। क्या होगा, उत धन दयन। अब जब भी त और द के बाद से उत धन डयन, ठीक है, द यहाँ पे जो होगा ड होगा, उत धन डयन, यानी कि जब भी त और द के बाद से ड आता है, ठीक है, त और द आता है तो उसका जो आपका हो जाता है क्या हो जाता है, तो वो हो जाता है आपका व्यंजन संधि। कौन सी संधि होती है, व्यंजन संधि। क्योंकि तो इसमें कौन सा ऑप्शन होगा, अगर बात किया जाए ऑप्शन का, तो उत धन डयन क्या होगा, उत धन डयन, ये आपका बन जाएगा क्या, उड्डयन बन जाएगा। क्या बन जाएगा भाई साहब, उड्डयन बन जाएगा। तो देखिए ऑप्शन नंबर कौन सा है, ये है, और यही आपका क्या होगा, राइट आंसर होगा। बाकी उड नहीं होता है, उद नहीं होता है, उत होता है, तो यहाँ पे अयन लिख दिया, ये नहीं हो सकता। तो ये तीनों विकल्प गलत है, आपका ऑप्शन नंबर ए सही होगा, ठीक। तो उत धन क्या होता है, डयन होता है, ध्यान रखेंगे इसको। अगला देखेंगे कि चूरन किस प्रकार का शब्द है। देखिए चूरन जो होता है ये आपका तत्सम शब्द है। कौन सा है, सॉरी तत्सम नहीं, ये चूरन जो है आपका तद्भव शब्द है। चूरन क्या है, ये आपका तद्भव है। अगर बात किया जाए तो इसका जो तत्सम होता है वो क्या होता है, तो इसका तत्सम जो होता है वो चूर्ण होता है। तो इसलिए याद रखेंगे चूरन जो होगा क्या होगा, तद्भव होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करें। अगला क्वेश्चन है कि चौकड़ी भूल जाना मुहावरे का अर्थ है। देखिए राह न सूझना, बराबर बात बदलना, ये तो होगा नहीं, पीछा छुड़ाना नहीं, ढांढस बांधना नहीं, ये होगा आपका ऑप्शन नंबर, यानी कि राह न सूझना। अरे चौकड़ी भूल जाना, इसका मतलब कि राह सूझ ही नहीं रहा है हमको, समझ रहे हैं ना, तो ऑप्शन नंबर ये आपका राइट आंसर होगा। अगला है कि वैमनस्य का विलोम शब्द होगा। देखिए वैमनस्य का जो विलोम होता है वो सौमनस्य होता है, ध्यान रखेंगे इसको। जो वैमनस्य का विलोम होता है वो कौन सा होता है, सौमनस्य होता है, ठीक है, याद रखेंगे। बाकी सब विकल्प अलग हैं आपके। अगला देखते हैं, और अगला है ये कि जस दुल दुलह तस बनी बराता, कहावत का अर्थ है। अब देखिए बहुत अच्छा कहावत है, जस दुल्हा तस बनी बराता, इसका मतलब क्या है सर, कि अपनी योग्यता से अधिक बातें करना, जैसे खुद वैसे साथी, किसी की चाल को अच्छी तरह जानना, अच्छे बुरे को समझना। तो यहाँ पे देखिए कि जस दुल्हा, अरे जैसा दुल्हा था वैसी बनी बाराती, जैसे दुल्हा था वैसे बाराती भी चल रही थी, यानी कि जैसे आप हैं वो आप वैसे ही आपके क्या है साथी। तो इसका मतलब है कौन सा, ऑप्शन नंबर बी, जैसे खुद वैसे साथी, समझ रहे हैं ना, जैसे खुद वैसे क्या होगा, साथी हो जाएगा। आया समझ में? हाँ, तो ये आप याद रखेंगे, इसको ध्यान देंगे, ठीक है ना। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की, और अगला प्रश्न है ये वाला, क्या है कि जो धरती फोड़कर जन्मता है। अब देखिए बहुत ही बढ़िया प्रश्न पूछा हुआ है कि जो धरती फोड़कर जन्मता है उसे क्या कहा जाता है? स्वयंभू कहा जाता है, जरायुज कहा जाता है, जन्मजात कहा जाता है और उद्भिज कहा जाता है। तो ये बड़ा कॉम्प्लिकेटेड आपका क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे, आप इसको याद रखिएगा, इसका जो ऑप्शन नंबर डी है यही आपका सही होगा, उद्भिज कहा जाता है। क्या कहा जाता है? उद्भिज, ये आपका उद्भिज होता है। अब स्वयंभू, जन्मजात और जरायुज, तो यहाँ पे एक जो आया है जरायुज आया है, तो ये ध्यान देना, जब माँ के गर्भ से कोई उत्पन्न होता है तो जो खेड़ी होती है उसमें जो लिपटा होता है वो उसमें से जो जन्म देता है उसको जरायुज बोला जाता है, ठीक है ना। तो आप ध्यान रखेंगे, तो इसको आप ध्यान रखेंगे अच्छे से, ठीक है ना। ये भी महत्वपूर्ण है जरायुज आपका। अगला देखिए, अगला क्या है कि पृष्ठांकन का अंग्रेजी अनुवाद होगा, क्या गजब का दिया है। अब देखिए अमेंडमेंट आप जानते हैं कि यह संविधान में हमारा संशोधन होता है। वेरिफिकेशन जो सत्यापन होता है उसको वेरिफिकेशन कहते हैं हम लोग। उसके बाद से इंडोर्समेंट, उसके बाद से क्या है आपका यहाँ पे, तो यहाँ पे सर जो है इंडोर्समेंट होता है। तो इंडोर्समेंट का मतलब क्या होता है और स्पेसिमेन का मतलब क्या होता है? देखिए स्पेसिमेन का मतलब होता है प्रतिरूप, इसका मतलब होता है संशोधन और इसका मतलब होता है सत्यापन। तो बचा क्या? इंडोर्समेंट, और यही आपका राइट आंसर होगा। इसका मतलब पृष्ठांकन होता है, इसका मतलब क्या होता है? पृष्ठांकन, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इन सब की अंग्रेजी पता होना चाहिए, कैसे ऐसे भी आपके प्रश्न पूछे जाते हैं यूपी ट्रिपल एस सी वाले में, ठीक है ना। तो इसको विशेष ध्यान दीजिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करें, और अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, क्या है कि इनमें मूक का अनेकार्थी शब्द कौन सा नहीं है। मुख, मुख का मतलब होता है गूंगा भी हो सकता है, सही है अनेकार्थी, चुप भी होगा, शांत भी होगा, लेकिन विवश नहीं होगा। ध्यान रखिएगा विवश आपका नहीं होगा। जो विवश का आशय होगा वो विवश का जो आशय होता है वो बाध्य से है। किससे है भाई साहब? विवश का आशय जो है वो आपका बाध्य से है, यानी कि ये विकल्प जो होगा आपका अलग होगा, और यही पूछा है कि नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, अगला है कि राम की गाय चरती है, वाक्य में कौन सा कारक है? तो देखिए जब भी कारक पहचानना है तो यहाँ पे ज़रा ध्यान दीजिएगा, जो हमारा कर्ता कारक आप जानते हैं, कर्ता ने ने आता है इसमें, या ने रहित भी आता है, प्रसर्ग रहित भी आता है। कर्म को आप जानते हैं संबंध का की के, ठीक है, का की के, अधिकरण में पर पे, ठीक है। तो इसका मतलब है कि का की के आया है तो राम की आया है। यार ऐसे भी देखिए ना, क्या चराता है कौन, कैसे चराता है, क्या चराता है, गाय चराता है कौन, तो राम चराता है। तो राम का जो संबंध है वो किससे है, तो गाय से संबंधित है। तो इसका मतलब है कि यहाँ पे जो है हमारा संबंध बता रहा है, और संबंध बताएगा तो ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, सी, संबंध का रखा है यहाँ पे। तो ये तो बड़ा आसान है, ठीक है। चलिए अगले देखते हैं प्रश्न।
यह है कि वह बहुत अच्छा लड़का है, में वह कौन सा सर्वनाम है? अरे वह बहुत अच्छा लड़का है। अब बहुत अच्छा लड़का है, इसका मतलब है क्या निश्चितवाचक सर्वनाम है, संबंध बता रहा है, अनिश्चयवाचक है या निजवाचक है? तो यहाँ पे देखेंगे तो आप जो है क्या आंसर हो सकता है इसका? तो देखिए अनिश्चयवाचक तो होगा नहीं, निजवाचक जो खुद का जो स्वयं होता है, तो बहुत अच्छा बोला है, स्वयं तो आया नहीं है, ये भी नहीं होगा। संबंध, संबंध तो बता नहीं रहा है कि भाई तुम्हारे साथ मेरा ये संबंध है, इसका मतलब है कि ऑप्शन नंबर ए आपका निश्चयवाचक सर्वनाम होगा। आप ऐसे ऑप्शन को तोड़कर बता सकते हैं इसका आंसर। ठीक, अगले क्वेश्चन की बात करें और अगला क्वेश्चन ये है कि अनुमान का विशेषण होगा। तो देखिए अनुमान का विशेषण अनुमानक ये कोई शब्द नहीं होता है, अनुमित ये भी नहीं, अनुमित ये भी नहीं होता है, यानी कि अनुमानित होगा। क्या होगा? अनुमानित जो होगा अनुमान का विशेषण होगा। ठीक, अब देखिए अगला, अगला क्या है? तो अगला है कि जब पानी बरसता है तब मेढक बोलते हैं, मैं जब पानी बरसता है कौन सा उपवाक्य है? अब देखिए जब पानी बरसता है, पानी क्या होता है? जब पानी बरसता है तो यहाँ पे तो देख रहे हैं कि बोला है कि जब पानी बरसता है, तो ध्यान रखिएगा जब पानी बरसता है इसका मतलब कि क्रिया की क्या बता रहा है, विशेषता बता रहा है। तो यहाँ पे क्रिया विशेषण है, लेकिन जो है ये इधर की तरफ आया है जब पानी बरसता है, और ये अपस, ये जो आपका उद्धरण चिन्ह लगे हुए हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे जो होगा हमारा वो होगा आपका क्रिया विशेषण। तो क्रिया विशेषण इसमें नहीं, इसमें नहीं, क्रिया उपवाक्य है तो क्रिया उपवाक्य नहीं होगा, विशेषण होगा। तो इसका मतलब है ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो ध्यान रखिएगा पानी बरसता है क्रिया विशेषण उपवाक्य है यहाँ पे। ठीक, अगला है क्या है कि इनमें से स्वर्ग का पर्यायवाची कौन सा नहीं है। आपको पता होना चाहिए स्वर्ग का पर्यायवाची पर्यायवाची क्या होता है। तो देखिए स्वर्ग का पर्यायवाची आपको बता दें कि गौ भी होता है, ठीक है, नाक भी होता है, त्रिदिव भी होता है, ठीक है, त्रिदिव नहीं होता है, त्रिदशालय होता है, त्रिदिव नहीं होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका क्या होगा, राइट आंसर होगा। बाकी ये तीनों आपके स्वर्ग के पर्यायवाची शब्द होते हैं। कौन कौन से? तो ये वाला भी होता है, गौ भी होता है, नाक भी होता है, लेकिन त्रिदिव ये जो आपका पर्यायवाची शब्द नहीं होता है स्वर्ग का, आप इसको याद रखेंगे। क्या करेंगे? याद रखेंगे। और भी पर्यायवाची शब्द जानना चाहेंगे तो और भी इसके होते हैं, जैसे कि देवलोक भी दे देता है, देवलोक भी किसका पर्यायवाची है? तो आपका किसका है? स्वर्ग का ही पर्यायवाची शब्द है, ठीक है। उसके बाद से बैकुंठ भी बोल दिया जाता है। क्या बोला जाता है? बैकुंठ। बैकुंठ भी किसका है? तो सर बैकुंठ भी है इन्हीं का, किसका? स्वर्ग का ही पर्यायवाची शब्द है। उसके बाद से सुरपुर भी इनका ही पर्यायवाची है, ठीक है ना। तो ध्यान रखेंगे इसको। चलिए अगला देखते हैं। अगला है कि महादेवी वर्मा को किस पुस्तक पर ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला? तो महादेवी वर्मा को आपको पता है कि सर बहुत ही बेहतरीन पुस्तक और यामा एक इनकी है, इसके लिए जो है इन्हें क्या मिला था? ज्ञानपीठ पुरस्कार। ये काफ़ी बार जो है प्रश्न हमारा पूछा जाता है, तो आप इसको याद रखेंगे। यामा के लिए इन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया था। और बात करें जो है इनके बार, बारे में महादेवी वर्मा के, तो इनकी और भी रचना है। एक निहार है, ठीक है, इनकी रचना क्या है? निहार भी रचना है इनका, रश्मि भी है, ध्यान रखेंगे, ठीक है। रश्मि निहार है, संध्या गीत है, संध्या गीत भी इन्हीं की रचना है। तो इनकी कुछ रचनाओं के नाम भी आपको पता होना चाहिए।
अब देखिए पूछा है सुमित्रा में प्रत्यय होगा, तो प्रत्यय का मतलब क्या होता है सर? जो अंत में जुड़ता है, जो अंत में जुड़ता है वही प्रत्यय होता है। तो अंत में क्या जुड़ा? तो आ जुड़ा, यानी कि आ प्रत्यय है, और आ प्रत्यय किसमें है? ऑप्शन नंबर ए में है, तो यही आपका क्या होगा? राइट आंसर होगा। समझ रहे हैं ना। अगर पूछा जाए कि इसमें उपसर्ग कौन सा है, तो देखिए उपसर्ग जो है इसमें सु है, सु उपसर्ग है। अब मित्र, मित्र शब्द जो है ये मूल शब्द है, और इसमें जो आ दिख रहा है ये क्या है आपका? उपसर्ग है, तो इसलिए ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। तेईसवें प्रश्न की बात करें तो इसमें जो दिया है कि साकेत महाकाव्य के रचयिता हैं, पूछ रहा है कि साकेत महाकाव्य के जो रचयिता हैं वो आपके कौन हैं, ठीक है। तो देखिए साकेत बहुत ही महत्वपूर्ण और कब सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला ये भी है, तो ये है मैथिली शरण गुप्त का है, ठीक है। किसका है? मैथिली शरण गुप्त का है, जिनका नाम अगर इनका उपनाम भी कभी कभी पूछ लेता है तो ध्यान रखिएगा, मैथिली शरण गुप्त का जो उपनाम है वो है आपका रसिकेंद्र। क्या है इनका जो उपनाम पूछ ले तो वो है आपका रसिकेंद्र। क्या नाम है? रसिकेंद्र, याद रखेंगे, ठीक। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करें और चौबीसवां ये रहा, क्या है कि जो कवि लोकप्रिय होता है उसका सम्मान सभी करते हैं, इस वाक्य का सरल वाक्य होगा। तो देखिए सरल वाक्य बनाना है, सीधा सीधा बनाना है, तो जो कवि होते हैं वे लोकप्रिय होते हैं, नहीं ये नहीं होगा। लोकप्रिय कवि का सम्मान सभी करते हैं, हाँ ये बहुत अच्छा है, लोकप्रिय कवि का सम्मान सभी करते हैं, ये इसका क्या होगा? सरल वाक्य हो जाएगा, यानी कि सीधा ऑप्शन नंबर कौन सा होगा? बी। फिर आगे जाने की आपको ज़रूरत ही नहीं है। आया समझ में? तो सरल वाक्य बनाना है, बहुत आसान था ये। अगला देखिए, और ये लास्ट प्रश्न है कि सरासर में कौन सा समास है। अब देखिए सरा और सर, यानी कि जो पहले शब्द में जुड़ता है, जिसमें जिस पहला शब्द क्या होता है? प्रधान होता है, तो जो पहला शब्द प्रधान होता है बाकी सभी पद क्या होते हैं? अव्यय होते हैं, उसे हम लोग अव्ययी भाव समास कहते हैं। और इसमें कौन सा समास है? अव्ययी भाव समास है। द्वंद्व में जानते हैं आप लोग, द्वंद्व में पता है ना, तो द्वंद्व पता है, द्विगु पता है, तत्पुरुष पता है, ठीक है। तो इनमें से तो ये तीनों में से तो कोई दिख ही नहीं रहा है, समझ रहे हैं ना। द्वंद्व में और आता है जैसे माता और पिता, द्विगु में आता है संख्यावाचक जैसे कि दो तीन चार, समझ रहे हैं ना। और तत्पुरुष में आता है जैसे कि तत्पुरुष समास हो गया आपका, ठीक है। तो तत्पुरुष में आता है कर्ता, कर्म, कर्म कारक, संप्रदान, समझ रहे हैं ना, संप्रदान, तत्पुरुष समास, तो ये सब होते हैं। तो मुझे आशा है कि ये 25 क्वेश्चन हमने आपको कराए और ये पच्चीसों क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। तो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।